तो लास्ट तीन वीडियो में हमने इतना पार्ट कुछ कवर किया है और आपको मैंने डीटेल में बताया था कि यह कैसे करना है और इस वीडियो में यह बचा हूँर एरिय कंपलीट करेंगे आपको बता देता हूं कि आपको फर्स लेयर कौन से ब्रश से दीनी है कौन सा color choose करना है reference photo में से और second layer कौन से brush से देनी है तो यह मैं बता देता हूँ आपको तो सबसे पहले इस neck वाले part के लिए आपको अलग layer पे काम करना है और उसको rename करके दे देना है name neck ताकि आपको पता चल सके अब आपको reference photo में से सबसे light color choose करना है यह देखो सबसे light color यह color है सबसे light color कौन सा है यह वला तो मैंने यह select कर लिया tab करके then आपको pen fade की help से first layer देनी है paint की first layer देनी है और यह जो color भार जा रहा है इसकी tension लेने की कोई जूरुत नहीं है आपको यह eraser से हम जल्दी से remove कर लेंगे फटा फट और यह सारी चीज़े आप fingers की help से भी कर सकते हो easily मैंने last video में यह भी करके दिखाया आपको finger की help से अब second layer कौन से brush से देनी है सबसे पहले color select करना है अब आपको अलग-अलग colors दिखाई देंगे यहाँ पर dark दिखाई देगा यहाँ पर light दिखाई देगा तो आपको यह color select करना है पहले then उसके बाद color select करने के बाद brush कौन सा use करना है airbrush trapzoid 20% अब यह सब करने के बाद आपकी observing power अच्छी होनी चाहिए कहाँ पर light tones हैं कहाँ पर dark tones हैं यह सब आपको देखना आना चाहिए दब जाके आप कर सकते हो अब मेरे को बारबर zoom out और zoom in करना बढ़ रहा है इसलिए यह मैं part cut करके paste कर लूँगा lasso tool की help से यह सारी चीज़े मैंने आपको बताई हैं पहले ही तो यह part मैं cut करके लिया हूँ copy करके यहाँ पर मैंने paste कर दिया इस part को अब मेरे को बारबर zoom out zoom in नहीं करना बढ़ेगा जहीं से मैं color select करूँगा और देख देख के करता रहूँगा क्योंकि आपके पास कोई दूसरा phone नहीं होगा जैसे आपके पास sketching में तो होता है आप paper पे sketch कर रहे होती हो और आपको phone में से reference photo दिख रही होती है तो यहाँ पर कोई हमारे पास दूसरा phone नहीं होगा हम phone में digital art कर रहे हैं तो इसलिए यह problem आती है तो यहाँ से हम मैं color select कर रहा हूँ color select करने के बाद airbrush traps are 20% जैसे मैंने आपको पहले बताया अब यहाँ से shades देना start करने आपको तो अब हमने paint कर ली है shades दे दिया है अब इसको और smooth बनाना है तो आपको सबसे पहले smudge tools select करने है transparency कम करनी है then color को यह जो tones है इनको mix करने है आपस में अब यह आपको खुद करना पड़ेगा जब तक आप करके नहीं देखुगा आपको पता नहीं चलेगा कि चीजे कैसे काम करते हैं तो आपको पता ही नहीं चलेगा तो यह चीज़ आप जब करोगे तब आपको जादा समझाएगी तो इसलिए पहले आपको करके देखना पड़ेगा तो आप देख सकते हो शेट्स अच्छे से दे दी हैं मैंने जल्दी जल्दी किया आपको पेशेंस के साथ देने हैं शेट्स और पेशेंस रख़ेगा करके काम करने तो मैंने जल्दी जल्दी के रहा है आपको पेशेंस रखके काम करने तो शेट्स दे दी हैं समर्ज भी कर दिया है कंप्लीट हो चुका है यह एरिया अब हमको क्या करना है यह जो कौपी किया हुआ एरिया है इसको रिमूब करने पहले दिलीट कर दिया दन न तो अब आपका ये जो नेक वाला एरिया ये कंप्रीट हो चुका है अब इयर्स पर बढ़ते हैं तो इयर्स पर भी सेम वही प्रोसस है सबसे पहले मैं क्या करूँगा लैसर टूल की हल्प से ये इतना एरिया कट करके यहां पर पेस्ट कर लूँगा ताकि मेरे को जूम आउ इस नहीं एरियë को कट कर रहे हो तो आपने रेफरेंस वली लेयर जो जिस लेयर पर आपकी रेफरेंस होट ए उस लेयर को सेलेक्ट कियाू हूआ आपने तबी आपका वह इयर्या कट कर रहे हो new layer पर paste कर दूंगा और paste करके यह इतना area मैं यहां पर लेंगा दैन OK अब यह पेंट वाली लेर पहें करूंगा जो पेंट वाली लेर है मैं उस पे काम करूंगा और brush मैं कौनसा यूज कर रहा है Better brush trabzoid 20% तो यहां से मैंने color Select किया सेलेक्ट करने के बाद हम मैं शेर्ज दूँगा और ये सारी चीज़े आपकी उब्जर्विंग पावर पर डिपेंड करती है कि आपकी उब्जर्विंग पावर कितनी अच्छी है जितनी अच्छी अब्जर्विंग पावर होगी आपके उतने अच्छे से आप शेर्ड्स दे पाओगे तो हमारा ये कान वाला एरिया भी कम्प्रिट हो चुक है बस इसमें हाइलाइट्स देनी बाकि है तो अब यहां पर हमारा कान वाला एरिया भी डन हो चुक है अब आप यह सेकंड कान जो है वो मैं बात में कर लूँगा आपको मैंने बताई दिया कैसे होगा तो अब हम क्याप बले एरिया पर बढ़ते हैं क्योंकि अगर मैं इसको करने लगे तो वीडियो की लेंद भूछ जादा लंबी हो जाएगी तो जल्दी से यह क्याप वाला एरिया करते हैं कवर अब आपको एक न्यू लेयर पर काम करना है और उसको रीनेम देते हैं क्याप मतलब जितने नए नए उबजेक्ट्स आएंगे उच्ट्ने लेयर्स आपको क्रियेट करनी पड़ेगी क्योंकि आप एक लिए पे सारी सभीट्स न करका ओँगे अगर एक लिएर पे शारी चीजह करोगे तो आपको दिककत आएगी क्लर सेलग्ट करने के बाद आतको पैंफेड ड्रेश लेना है आपको स्लोली स्लोली कलर फिल करना स्टार्ट करना है मैं इसलिए थोड़ा केरफूल होके कर रहा हूं क्योंकि ये ब्लैक कलर है और ब्लैक आउटलाइन भी है फिर ये दोनों मिक्स हो जाएंगे तो दिखेंगे नहीं वे लुड़ा आट नहीं कि अब क्या करना है यह जो हाइलाइट्स है हमको यह देनी है तो सबसे पहले कलर सिलेक्ट करने कलर सिलेक्ट करने के बाद आपको यह थोड़ा सा डार्क कलर है तो हमको इसको थोड़ा सा लाइट कर ले रहे हैं अपने हिसाब से अब हमको पोट्रेट को अच्छा भी तो बनाना है एक दम टिट्टो तो कोपी करेंगे नहीं तो हमको कुछ चीज़े खुछ से भी देखनी बढ़ती हैं आपको इस हाइलाइट के लिए भाई ब्रश यूज़ करना है एर ब्रश ट्राप्जर ट्वेंटी अब यह जो बीच में मैंने कलर कर रहा है इसको मैं थोड़ा थोड़ा स्मर्ज कर दूंगा और थोड़ा थोड़ा कलर स्प्रैड कर दूंगा अगर आपको स्मर्ज टूल अच्छे से यूज़ करना आ गया तो आप इसका बहुत अच्छे से फायदा उठा सकते हो शेड्स को मेंटेन करने में एड़ेस्ट करने में यह देखो पहले ही कितना बद्दासा लग रहा था थोड़ा ठीक हो चुका है तो अगर आप पेशन् लगा है हुए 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 है थै arguments जो आउगा निस्का पोरा कर लिए नेक्स वीडियो में हम देखेंगे कि यह शर्ट को कैसेŤ करना है कैसे शेट देना है कैसे पेंट करना है और इसमें टेक्ष्चर भी है रिफ्रेंस फोटो में तो इसको भी स्खाऊंगा मैं आपको कैसे आपने टेक्षर देना है तो यह इतनी फोटो डण हो चुकी है Washington के साथ करोगे तो सब watching my video so bye